जब ये मूवी थिएटर्स में आई थी तब मुझसे ये देखनी मिस हो गई थी, मतलब मैं देख नहीं पाया था। फिर सोचा यार कोई ना, जब ये मूवी किसी OTT platform पर आ जाएगी तब इसको वहां देख लेंगे। उस वक्त मेरे पास पैसे नहीं थे या फिर मैं कोई काम कर रहा था, मतलब कोई तो रीजन था जिस कारण ये मूवी मैं देख नहीं पाया था। तो एटलीस्ट ये मूवी थिएटर क्या, ये OTT platform पर आती है और इसको देखने का मतलब मेरे को मौका मिलता है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं hitman's wife's bodyguard movie के बारे में। काफी लंबा नाम है, हिंदी में बोले तो hitman की जो धर्मपत्नी है उसका रक्षक। वैसे ये सेकंड पार्ट है, इससे पहले जो इसका फर्स्ट पार्ट था hitman's bodyguard, ये मूवी आ चुकी है। ऑब्वियसली वो मूवी काफी अच्छी रही होगी तभी इसका सेकंड पार्ट आया है। और ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने इसका सेकंड पार्ट देखने की सोच रहे हैं और आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आपको समझ नहीं आएगी, आसानी से समझ आ जाएगी। कोई भी इतना ज्यादा रेफरेंस नहीं है, छोटा मोटा रेफरेंस है। जैसे कि hitman जो था फर्स्ट मूवी के अंदर, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, तो वहां पर ये सेम टू सेम हुआ। मतलब इस बार जो है hitman की wife भी इसके अंदर, मतलब नाम से पता चल रहा है ना उसकी wife आ रही है तो वो hitman भी तो आएगा ना इसके अंदर। तो अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि जो माइकल है वो उसका जो जिसको प्ले किया है Ryan Reynolds sir ने, तो काफी एक तरीके का संन्यास ले चुका है, काफी परेशान चल रहा है, तो वो संन्यास ले चुका है bodyguard से कि भैया अपन नहीं करेंगे, अपन जाके चिल करेंगे। लेकिन किस्मत में, मतलब किस्मत जहां लेके जाएगी वहां लेके ही जाती है ना, तो ऐसा नहीं था कि वो आराम कर सके। कुछ चीजें ऐसी इसके साथ ऐसी होती हैं कि जो hitman की wife है इसके साथ आके मिलती है और hitman को ढूंढने के लिए एक मिशन चलाती है, वो तो एक छोटा मोटा होता है। खैर मिशन इसके अंदर दूसरा होता है और ना चाहते हुए तीनों एक साथ मिलकर एक मिशन पे चल पड़ते हैं। अब रेयान जो माइकल है उसको तो खास कर मना किया गया कि भैया तुम्हें बंदूकों से दूर रहना है। ये बेचारा बंदूकों से बचने की बहुत ही कोशिश करता है कि ना ना ना, बंदूक उठानी नहीं है, उठानी नहीं है। तो ये वाली चीज जो है वो इसके अंदर दिखाई गई। खैर ज्यादा चीजें नहीं बताऊंगा, स्टोरी के बस अंदर अंदर इतना ही है कि एक मिशन है, इन तीनों को ना चाहते हुए भी साथ में आना पड़ता है और ये तीनों उस मिशन को करने के लिए चल पड़ते हैं। खैर मूवी की कॉमेडी, एक्शन या फिर परफॉर्मेंस कैसी रही है इसके बारे में बात करते हैं। मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। सच में मैंने ये मूवी जब इसका ट्रेलर आया था तो मेरी उम्मीदें सिर्फ और सिर्फ कॉमेडी से लेकर थी, क्योंकि hitman के जो फर्स्ट मूवी थी hitman bodyguard, वो मुझे काफी पसंद आई थी। उसके अंदर कॉमेडी काफी अच्छी की गई थी, हाँ स्टोरी भी अच्छी थी। और इस मूवी से मुझे सिर्फ और सिर्फ कॉमेडी से ही लेना देना था और वो इस मूवी में भर भर कर है। मतलब शुरुआत में थोड़ा बहुत आप लोगों को वेट करना पड़ता है, लेकिन उसके बाद जैसे ही मूवी अपनी रेस पकड़ती है, मतलब भाई साहब कई कई सीन तो ऐसे थे मुझे अपनी ये जो मूवी है बीच में रोकनी पड़ी और इतना ज्यादा हंसी आ रही थी उस वक्त, बहुत ज्यादा। मतलब इतने बढ़िया बढ़िया सीन थे, अब मैं उसको बयान तो कर नहीं सकता, मतलब बता सकता हूं ऐसा नहीं है, लेकिन यहां बताया तो आप लोगों को वो स्पॉइलर मिल जाएगा, तो मुझे वो अपने शब्दों को सोच समझ के यूज करना पड़ रहा है। काफी बढ़िया है या फिर बताने का मन करे कि यार यहीं स्टॉप करते हैं। तो एक तरीके से समझो, मतलब भावनाओं को समझो, काफी अच्छी कॉमेडी की गई है, तो उसकी तरफ से तो आपको बेफिक्र हो जाओ। और जहां Ryan Reynolds sir हैं, मतलब उनका नाम भी थोड़ा बहुत कभी कभी मुझे टंग ट्विस्टेड लगता है, तो जहां पर ये हैं तो भैया साहब वहां पर तो मतलब ये समझो कि कॉमेडी आपको अच्छी खासी देखने को मिलेगी। और केवल कॉमेडी ही नहीं, इसके अंदर जो एक्शन है उसके अंदर खून खराबा दिखाया गया वो भाई साहब भर भर के। लेकिन स्टोरी, आप इसके अंदर स्टोरी की सोचते हो कि यार इसके अंदर कहानी कैसे होने वाली है, तो वो आपको निराश करेगी क्योंकि कहानी बहुत ज्यादा वीक है। एक तरह मैं कह सकता हूं कि प्रेडिक्टेबल है, आप पता लगा सकते हो कि यार लास्ट में क्या होने वाला है और वही होता है। कोई इतना चेंजेस, कोई टर्न एंड ट्विस्ट वो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल प्लेन चलती है स्टोरी, तो वहां पर आप लोगों को वीक लगेगी। बट मैं सोचता हूं कि यार आप लोगों को अगर कॉमेडी देखने में, देखो मेरा मेन मोटिव इसमें कॉमेडी, और जब आप वो देखते हो इसके अंदर जैसे जैसे एक्शन हो रहे हैं, तीनों के आपस में नोक झोंक हो रही है, जैसे जैसे वो मिशन में आगे बढ़ रहे हैं, तो जो चीजें वहां हो रही है तो उसको देखकर इतना इंटरेस्ट क्रिएट होता है कि आपका शायद स्टोरी के ऊपर इतना ज्यादा ध्यान ना जाए, और मेरा भी नहीं गया था, तो मैं शुरू से लेकर आखिर तक इसमें कनेक्ट रहा था। कोई भी सीन ऐसा नहीं था, इस लगभग जो इसकी लेंथ है वो 2 घंटे के आसपास है, और इस 2 घंटे में कोई ऐसा सीन नहीं था जहां पर मैं ऐसे बैठा हूं कि उबासी ले रहा हूं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जहां उबासी आती वैसे मैं बता देता हूं, क्योंकि वो एक तरीके की निशानी होती है ना, यार यहां बोर कर रहा हूं, इसमें ऐसा कहीं नहीं था। शुरू से लेकर आखिर तक कनेक्ट रहा। शुरुआत में थोड़ा बहुत टाइम लगा मुझे इससे कनेक्ट होने में, ऑब्वियसली किसी मूवी के साथ तो वो लगता ही है, लेकिन उसके बाद जैसी इसकी स्पीड बनती है फुल ऑन, बहुत मजा आता है। पूरी मूवी के दौरान आपके फेस पे स्माइल रहती रहती है, और कहीं कहीं पर तो इतना ज्यादा कि आपके पेट में दर्द हो जाता है, इतनी ज्यादा हंसी आती है। एक्शन भी अच्छे हैं, दोनों तीनों की नोक झोंक भी काफी अच्छी है, आपस में जैसे वो बात करते हैं, बहुत बढ़िया करेक्टर हैं सारे के सारे, अच्छे लगेंगे आप लोगों को। और इस मूवी को आप अमेज़न के OTT platform पर जाके देख सकते हैं। वहां पर आप लोगों को ये जो अलग अलग भाषाओं में देखने को मिल जाएगी, हिंदी, इंग्लिश, तमिल और भी काफ़ी सारी भाषाएं हैं। खैर मैंने इस मूवी को इंग्लिश में ही देखना प्रेफर किया क्योंकि मैंने शुरुआत में हिंदी में ही देखा था, लेकिन उसके अंदर मुझे कहीं ना कहीं ये गड़बड़ लगी कि इसमें डायलॉग जो है वो चेंजेस हैं, कुछ रेफरेंस यहाँ के बाबाओं का ऐसा कुछ करके ले रखा है, रिलीजन के मैटर से नहीं, बस ऐसे ही जड़ी बूटी वाले बाबा ऐसा कुछ करके ले रखा, तो वो मुझे थोड़ा बहुत अजीब सा लगा था वहां पे, देखने में इतना इंटरेस्ट नहीं आ रहा था। लेकिन इंग्लिश में जब मैंने इसको देखा तो काफी ज्यादा अच्छी थी। और हाँ, ये बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, काफी ज्यादा मतलब अडल्ट लैंग्वेज इसके अंदर यूज की गई है, तो वो बिल्कुल भी नहीं है बच्चों के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर वॉयलेंस है, खास तौर पर मतलब इसमें खून उड़ते हुए दिखाया गया। तो फिर से तीसरी बार बोल रहा हूँ ना, बच्चों के लिए नहीं है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो एटलीस्ट ये तो ट्राई करके देखो, कोई ज्यादा लंबी मूवी नहीं है, 2 घंटे की मूवी है। ऑब्वियसली आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। जैसे Ryan Reynolds sir की जो एक्शन है, एक्शन नहीं उनकी जो कॉमेडी टाइमिंग है, ऑब्वियसली वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। बस यहीं रखते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।